आज हम लोग बात करेंगे google g suite के बारे में, क्या है ये, क्या इसके प्रोज है, क्या इसके कॉन्स है, किसे इसे यूज़ करना चाहिए, डिफरेंस क्या है रेगुलर Gmail और G Suite में। पूरी इंफॉर्मेशन G Suite के बारे में ए टू जेड आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. मैं यहाँ पर सॉफ्टवेयर और डिजिटल टूल्स के रिव्यूज़ करता रहता हूँ और साथ में अपना लाइफ एक्सपीरियंस भी शेयर करता रहता हूँ। तो आज का जो टॉपिक है वो google g suite के बारे में है। काफ़ी इंटरेस्टिंग है google g suite। जो रेगुलर Gmail होता है उससे ये थोड़ा डिफरेंट है। रेगुलर Gmail आप सब लोगों ने यूज़ किया ही होगा। तो पहले मैं आप लोगों को क्विकली बता देता हूँ कि इसमें डिफरेंस क्या रहता है। पहले रहता है एक कस्टम Gmail एड्रेस जो कि आप अपने डोमेन नेम के साथ लिंक कर सकते हो। फिर यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा स्टोरेज मिलती है, रेगुलर में फिफ्टीन जी बी रहती है, G Suite में थर्टी जी बी रहती है। फिर रहता है इसमें टीम कोलैबोरेशंस का ऑप्शन, आप काफ़ी सारे यूजर्स के साथ यहाँ पे कोलैबोरेट कर सकते हो। एंड then यहाँ पर आपको सपोर्ट भी मिलता है। सो, अभी मैं आप लोगों को सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन करूंगा। हम लोग स्क्रीन रिकॉर्डिंग के ऊपर देखेंगे कि G Suite दिखता कैसा है, इंटरफेस कैसा है, बेसिक ओवरव्यू देखेंगे उसका, किस प्राइसिंग पे आ रहा है, किसको लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए, सब कुछ अभी हम लोग देखेंगे। सो, जो सबसे पहला और इंपॉर्टेंट फीचर है G Suite का वो है custom email address. Usually Gmail पे हमें at the rate Gmail dot com करके ईमेल्स मिलते हैं। G Suite पे आप अपने डोमेन के साथ ईमेल्स को अपने होस्ट कर सकते हो Gmail के ऊपर, गूगल के ऊपर। तो आपका जो ईमेल एड्रेस बनेगा वो इस टाइप से बनेगा, hi at the rate Kripesh Advani dot com. आपका जो खुद का डोमेन है उसके साथ आपका ईमेल एड्रेस यहाँ पर बन जाएगा। तो यहाँ पर आप 30 ऐसे ईमेल एड्रेसेस बना सकते हो अगर आप एक यूजर के लिए यहाँ पे परचेज करते हो तो। प्राइसिंग के ऊपर मैं बाद में आऊंगा। तो 30 ईमेल एड्रेसेस यहाँ पे आप लोग बना सकते हो, जैसे hi at the rate Kripesh Advani dot com, फिर sales at the rate Kripesh Advani dot com, hosting at the rate Kripesh Advani dot com. तो इस टाइप से मैं यहाँ पे आराम से 30 बना सकता हूँ एक यूजर के चार्जिंग पे। अगेन प्राइसिंग पे हम लोग अभी आएंगे। उसके बाद है यहाँ पे मेरे Gmail अकाउंट में मैं अपना लोगो डाल सकता हूँ अपनी प्रोफेशनल ईमेल आईडी के ऊपर। यूजुअली अगर आप कहीं और से लोगे, जैसे मान लो मैंने नेमचीप से ले ली, देन वहाँ से गूगल पे अपनी लोगो डालना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। यहाँ पे आप लोग इजीली लोगो भी डाल सकते हो। एंड इसकी खास बात यह है कि यहाँ पर एक यूजर 20 डोमेन नेम को डाल सकता है। जैसे मेरा एक Kripesh Advani डॉट कॉम एक डोमेन हो गया, then K P tech labs dot com दो डोमेन हो गए, फिर K P test hosting three dot X Y Z यहाँ पे मेरे 3 डोमेन हो गए। इस टाइप से मैं अलग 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 करके 20 डोमेन नेम्स यहाँ पे डाल सकता हूँ और अपनी टोटल 30 ईमेल आईडीज को मैं यहाँ पे क्रिएट कर सकता हूँ उन डोमेन नेम के बेसिस पर। और ये सब रहेगा एक ही यूजर के प्राइस पे। तो अगर आपके बहुत ज़्यादा डोमेन्स है, बहुत ज़्यादा आप लोग ईमेल आईडीज अपनी बनाते हो, तो फिर ये जो प्राइसिंग है ये आपको बहुत अच्छी लगेगी इसकी।
और Gmail is one of the most reliable and stable service out there. Email के लिए मुझे नहीं लगता कि मुझे इसके बारे में कुछ बोलने की ज़रूरत है। काफ़ी रिलायबल है, काफ़ी स्टेबल है, इनका स्पैम फिल्टर काफ़ी अच्छा है, रिस्पॉन्स सिस्टम इनका काफ़ी अच्छा है, सब कुछ Gmail is one of the best when it comes to email. लेकिन अगर आप लोगों के पास एक होस्टिंग है तो आप एक कस्टम ईमेल एड्रेस को Gmail के ऊपर यूज़ कर सकते हो फॉर फ्री। उसके लिए भी एक तरीका है, वो मैंने अपने एक वीडियो में डिस्कस किया था, वो आपको आई बटन पे मिल जाएगा। तो अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो वो भी जाके देख सकते हैं। तो ये G Suite का एक सबसे इंपॉर्टेंट फीचर है कस्टम ईमेल एड्रेसेस को क्रिएट करना। अब मैं इसकी प्राइसिंग के ऊपर आता हूं ताकि ये आपको थोड़े और अच्छे तरीके से समझ में आए। सो ये रही G Suite की प्राइसिंग। अभी फिलहाल ये लोग 14 डेज का ट्रायल पीरियड दे रहे हैं एंड यहाँ पर बेसिक प्लान है, बिजनेस प्लान है, एंटरप्राइज प्लान है। हम लोग यहाँ पे बेसिक प्लान की बात करेंगे। इसमें आपको लगता है one twenty five rupees per month. ये एक साल की प्राइसिंग रहेगी, अगले साल से टू वन जीरो रुपीज़ यहाँ पे लगेंगे। तो इसमें आपको क्या-क्या चीज़ें मिलती है, ये एक यूज़र के हिसाब से, यूज़र के ऊपर मैं अभी आपको आगे समझाऊंगा कि यूज़र कितने यूज़र होते हैं, किस किस टाइप से इसकी प्राइसिंग डिसाइड होती है। तो बेसिकली यहाँ पे ये सारी चीज़ें दी है कि क्या-क्या मिलेगा। गूगल मीट मिल रहा है आपको अभी फ़िलहाल तो गूगल मीट सबके लिए फ्री है, लेकिन सितंबर से वो लोग फ्री वालों के लिए हटा देंगे I think. And then drive में यहाँ पे आपको थर्टी जी बी की क्लाउड स्टोरेज मिल रही है। उसके बाद शीट, स्लाइड्स, फॉर्म्स ये वैसे सभी को मिलता है, लेकिन यहाँ पर भी अलग से इन्होंने दिया है। और एडमिन पैनल है, एडमिन पैनल पे यहाँ पे मेन डिफरेंस आता है, उसके ऊपर मैं अभी आगे ओवरव्यू वाले सेक्शन में आऊँगा। तो मोटा-मोटा अगर आप लोग सिर्फ G Suite को यूज़ करोगे तो उसकी प्राइसिंग आप लोगों को पड़ेगी one twenty five rupees per month पहले एक साल के लिए। तो ये थी प्राइसिंग की कहानी। अब मैं आपको इसके दूसरे इंपॉर्टेंट फीचर की बात करता हूँ, वो है कोलैबोरेशन और टीम को लेकर के। अगर आप लोग एक टीम मैनेज करते हो, अगर आप लोग अगर आप लोग एक अच्छी खासी बड़ी टीम है, पाँच से ज़्यादा ऊपर जन है, तो G Suite एक काफ़ी अच्छा टूल रहेगा आपके लिए। यहाँ पे मान लो मेरी दो टीम्स हैं, एक है एंड्रॉयड के लिए, एक है ब्लॉगिंग के लिए। दोनों में मेरे दो तीन बंदे हैं। यहाँ पे वो उन लोगों को मैंने अलग अलग एक्सेस दे के रखा है कि शीट्स का एक्सेस इन लोगों के पास होना चाहिए, एंड then documents का एक्सेस इनके पास होना चाहिए, ड्राइव का एक्सेस इनके पास होना चाहिए, किन को ड्राइव का एक्सेस देना है, किन को नहीं देना है। मैंने सबको अलग अलग ईमेल्स अलॉट करके रखे हैं, सबके अलग अलग रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ मैंने सेट करके रखी है। एंड then मैं एक अपने G Suite से वो सब मैं ट्रेस कर सकता हूँ कि कौन किस शीट पे काम कर रहा है, क्या काम हो रहा है, किसने क्या अपडेट किया है, किसने किसे ईमेल फॉरवर्ड किया है, कौन कैसे रिस्पॉन्स कर रहा है, कब उन्होंने ईमेल किया है, कब उस डॉक्यूमेंट पे वर्क किया है। तो वो चीज़ मेरे लिए मैनेजमेंट करना बहुत ईजी हो जाता है G Suite के थ्रू। मान लो मेरा एक एम्प्लॉय है करण करके, लेकिन करण बाद में चला जाता है, तो करण के जितने भी डॉक्यूमेंट्स थे, जो भी ईमेल आईडी थी, वो सबको वो मेरे अंडर रहेंगे। मैं उसमें पासवर्ड चेंज कर सकता हूँ, मैं देख सकता हूँ कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स पे वो काम कर रहा था, एंड वो चीज़ मैं ईजिली किसी और यूज़र को माइग्रेट कर सकता हूँ। तो G Suite की जो टीम और कोलैबोरेशन वाली फंक्शनैलिटी है, अगर आपको इसको पूरा खुद एक्सपीरियंस करना है तो आपको इसका ट्रायल पीरियड लेके देखना चाहिए, तभी आपको ये अच्छे से समझ में आएगा कि कैसे कोलैबोरेट कर सकते हैं, कैसे टीम मेंबर्स के साथ काम कर सकते हैं, ऑर्गेनाइजेशन यूनिट्स में कैसे काम कर सकते हैं, ग्रुप्स में कैसे काम कर सकते हैं। टीम कोलैबोरेशन, स्केलेबिलिटी, रिस्ट्रिक्शंस, एक अच्छे इकोसिस्टम में बांधना अपनी टीम को, वो सब आप G Suite के थ्रू ईजिली कर सकते हो। अब अगर सपोर्ट की बात करूँ तो यहाँ पर आपको twenty four by seven live chat support मिलता है, लेकिन मेरे एक्सपीरियंस में ये इतना अच्छा नहीं था। ये थोड़े लेट रिप्लाई करते हैं और इतने अच्छी तरीके से आपकी क्वेरी को भी नहीं समझते हैं। एंड बाद में आपको दे देते हैं लोग सपोर्ट लिंक्स, फोरम लिंक्स आप जाके दे देते हैं जहाँ पे आप जाके इनके पूरे आर्टिकल्स पढ़ लो। अगर मुझे पूरा आर्टिकल ही पढ़ना रहता तो मैं वहाँ पे सपोर्ट पे आपसे लाइव चैट से क्यों कॉन्टैक्ट करता। प्रॉपर वे इज़ कि आप मुझे एक आंसर दो जो भी मैंने आपको क्वेश्चन किया है, एंड then उसके बाद मेरे को एक दे दो कि अगर आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो जाके आप ये आर्टिकल पढ़ सकते हो। लेकिन नहीं, ये तो डायरेक्ट मुझे आर्टिकल ही दे देते, जाके वो पढ़ लो। एंड then जब मैंने उनसे पूछा कि यार मुझे उसका आंसर बताओ, तब जाके उन्होंने मुझे अपना उनका आंसर बताया। तो जैसे ये एक स्क्रीनशॉट है, मैंने उनसे बात करी थी 926 पे मैंने एक मेल वो क्वेरी करी थी, 926 में उनका एक रिप्लाई आया, फिर अगले 3-4 मिनट वो गायब हो गए, उसके बाद मुझे उसका आंसर आया। फिर मैंने उनसे पूछा मुझे बिलिंग चार्जेस यहाँ पे समझा दो, तो उन्होंने मुझे यहाँ पे सीधे-सीधे कहा कि यार ये लिंक्स है, इनको जाके पढ़ लो, आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। तो फिर मैंने उनसे वो फिर से क्वेश्चन पूछा कि मुझे आप आंसर बताओ, तब जाके उन्होंने मुझे वो क्लैरिफाई किया। पहले ही क्लैरिफाई कर देते तो वो ज़्यादा अच्छा ऑप्शन होता। तो यहाँ पर इनको इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। नेक्स्ट है G Suite पे ऐप्स का सपोर्ट भी मिलता है। जैसे कि ये इनकी मार्केट प्लेस है, G Suite मार्केट प्लेस के नाम से आती है। एंड ये सारे कुछ ऐप्स है जो आपकी G Suite के एक्सपीरियंस को थोड़ा और अच्छा कर देते हैं, इंटीग्रेशन यहाँ पे ईजिली हो जाता है। तो ये सारे ऐप्स G Suite के एक्सपीरियंस को एक अलग लेवल पे लेके जाते हैं। ये यूजुअली टीम वालों के लिए ज़्यादा काम के हैं, अगर आप लोग सिंगल हो तो ज़्यादा काम के नहीं है, लेकिन जिनकी टीम है उनके लिए काफ़ी काम के ऐप्स हैं। एंड ये ऐप्स सिर्फ G Suite में ही इंटीग्रेट होंगे और किसी आपके Gmail पे इंटीग्रेट नहीं होंगे। तो ये एक एक्सक्लूसिव चीज़ हो जाती है, ये आपको office 365 और Zoho Mail इन सब में नहीं देखने को मिलेगा। नेक्स्ट है यहाँ पे बैकअप्स लेना ईजी हो जाता है। आप एक एक्सटर्नल सर्विस का यूज़ कर सकते हो जो कि G Suite के साथ ईजिली इंटीग्रेट हो जाता है। जैसे कि एक स्पिन बैकअप करके एक ऑप्शन है, उसको हम लोग G Suite के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं एंड हमारे बैकअप्स ऑटोमेटिकली ले लिए जाएंगे। ऑफकोर्स ये एक अलग से पेड सर्विस रहती है, लेकिन टीम मेंबर्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक बिजनेस के लिए, एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए ये सर्विस काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब अगर मैं इसके स्क्रीन पे ओवरव्यू की बात करूँ तो आपको मेजर जो डिफरेंस दिखेगा वो जैसे आप लोग Gmail खोलोगे अपना, यहाँ पे लॉगिन वगैरह कर लोगे ट्रायल लेने के बाद में, तो यहाँ पे आपको एक G Suite दिखेगा। ये रहा G Suite, मेरा गूगल अकाउंट। और जो मेन डिफरेंस हमें यहाँ पे दिखेगा, यहाँ पे मैं google apps पे जाऊँगा, यहाँ पे आपको एक मीट का ऑप्शन भी दिखेगा।
और यहाँ पे नीचे आ जाएंगे एडमिन। एडमिन में आपका पूरा खेल चलता है। तो यहाँ पे मैं एडमिन में जाता हूँ। एडमिन से आप सारी चीज़ें मैनेज कर सकते हो, ईमेल्स मैनेज कर सकते हो, अपने डोमेन्स मैनेज कर सकते हो और टीम कोलैबोरेशन भी मैनेज कर सकते हो। सो ये रहा मेरा एडमिन पैनल। यहाँ पे डैशबोर्ड, यूजर्स वगैरह सारी चीज़ें हैं। जो इसमें से इंपॉर्टेंट चीज़ है वो उसका मैं आपको क्विकली ओवरव्यू दे देता हूँ। सबसे पहले जो इसमें इंपॉर्टेंट है वो है डोमेन्स को लेकर के कि आपने अपने G Suite में कितने डोमेन्स कनेक्ट करें। एक यूज़र यहाँ पर 20 डोमेन्स को कनेक्ट कर सकता है, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ मैं मैनेज डोमेन्स पे जाऊँगा, ये रहा, यहाँ पे मेरा प्राइमरी डोमेन नेम है K P tech labs dot com और यहाँ पे मैंने एक और डोमेन नेम कनेक्ट करके रखा है K P test hosting three dot X Y Z. तो यहाँ से आप अपने डोमेन को मैनेज कर सकते हो, ऐड अ डोमेन कर सकते हो, जो भी आपको डोमेन ऐड करना है। ऐड एन डोमेन अलायस वो कर सकते हो। अगर आपको ज़्यादा डोमेन नेम ऐड करना है तो आप डोमेन अलायस का यूज़ करेंगे। एक प्राइमरी डोमेन रख लो और जितने भी आपको बाकी के एक्स्ट्रा डोमेन डालने हैं वो डोमेन अलायस में आप लोग डाल सकते हैं। नेक्स्ट जो इसमें इंपॉर्टेंट फीचर है वो यूज़र्स को लेकर के। यहाँ से मैं एक्स्ट्रा यूज़र्स को ऐड कर सकता हूँ। फिलहाल मैंने यहाँ पे एक ही यूज़र को ऐड किया हुआ है। जितने आप यूज़र ऐड करते जाओगे उतनी आपकी चार्जिंग बढ़ती जाएगी। जैसे फिलहाल की जो इसकी प्राइसिंग है एक यूज़र की वो है one twenty five rupees per month. फिर अगर आप लोग एक और यूज़र को ऐड करोगे तो और one twenty five rupees add हो जाएंगे। इस टाइप से आपकी पर यूज़र यहाँ पे प्राइसिंग बढ़ेगी। तो फिलहाल यहाँ पे मेरा एक यूज़र है तो मुझे चार्ज होंगे one twenty five rupees per month. यहाँ पे मैं Kripesh Adwani पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे मुझे मैनेज करने के लिए सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। अगर मुझे यहाँ पे इसका यूज़र नेम रीनेम करना है, मुझे इसका पासवर्ड रीसेट करना है, मुझे इसका ईमेल देखना है, मैं सब कुछ यहाँ से देख सकता हूँ। और ये यूज़र इन्फॉर्मेशन भी है, यहाँ पे मैं इसके ईमेल्स वगैरह सेट कर सकता हूँ। जैसे ईमेल अलायसेस आपको दिख रहे होंगे, इसको मैं खोल देता हूँ। तो फिलहाल यहाँ पे मैंने तीन ईमेल्स अपने बना के रखा है, hi at the rate K P tech labs, Kripesh at the rate K P tech labs और sales at the rate K P tech labs dot com. और इसी टाइप के मेरे तीन और ईमेल ऑटोमेटिकली क्रिएट हो गए हैं जो कि मैंने अपने एलायस डोमेन में यूज़ कर रहा हूँ। जैसे के पी टेस्ट होस्टिंग थ्री में भी मैंने ये, मेरे ये तीनों डोमेन्स क्रिएट हो गए हैं। तो यहाँ से मैं कुल टोटल ऐसे अपने थर्टी ईमेल्स को क्रिएट कर सकता हूँ एंड उसे अपने सिंगल Gmail में यहाँ से यूज़ कर सकता हूँ। जैसे यहाँ पर अगर मैं अपने Gmail पे जाता हूँ, कंपोज पे जाता हूँ, फ्रॉम में यहाँ पे मैंने तीन ईमेल्स को कनेक्ट करके रखा है अपने G Suite पे, hello at the rate K P tech labs dot com, hello at the rate K P test hosting three और hi at the rate K P tech labs dot com. यहाँ से मैं दूसरा वाला सिलेक्ट कर देता हूँ, यहाँ पे मैं अपने आप को भेज देता हूँ। एक काम करता हूँ, इसी ईमेल पे भेज के देखता हूँ, hi at the rate K P tech labs dot com, okay. And then यहाँ से सब्जेक्ट में डाल देते हैं टेस्ट ईमेल और यहाँ पे test email one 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 one, सेंड करते हैं तो ये ईमेल मुझे आ गया। <laughs> तो ये देख सकते हैं मुझे ये आया है hello at the rate K P test hosting three से। कौन सी ईमेल पे आया है? ये आया है hi at the rate K P tech labs dot com के ऊपर। तो इस टाइप से आप लोग अपने डोमेन्स को मैनेज कर सकते हो एक ही Gmail के अंदर, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। सेकंड जो इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है ऑर्गेनाइजेशनल यूनिट्स और ग्रुप्स को लेकर के। यहाँ पे आप लोग अलग अलग यूनिट्स बना सकते हो। जैसे मान लो यहाँ पे मैं दो चीज़ों पे काम करता हूँ, एक ब्लॉगिंग पे काम करता हूँ, एक ऐप डेवलपमेंट पे काम करता हूँ। तो यहाँ से मैं उन ऑर्गेनाइजेशन यूनिट्स को बना सकता हूँ। जैसे एक यहाँ पर मेरी के पी टेक लैब्स है, मैं यहाँ पर एक और नया बना सकता हूँ कि ब्लॉगिंग के नाम से बना सकता हूँ। यहाँ पे मैंने एक ब्लॉगिंग बना दिया, पेरेंट मैं इसी के अंदर डाल सकता हूँ चाहूँ तो, या फिर मैं इसको अलग से भी डाल सकता हूँ। तो ये मेरा एक और हो गया क्रिएट क्रिएटेड। मैं इसको यहाँ पे रिफ्रेश कर लेता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा एक ऑर्गेनाइजेशनल यूनिट बन गया है। इसी टाइप से आप अलग अलग ग्रुप्स भी बना सकते हो। ऑर्गेनाइजेशनल यूनिट्स के अंदर आपको और सब डिवाइड करना है तो फिर हम लोग यूज़ करेंगे ग्रुप्स का। जैसे एंड्रॉयड में एक टीम है डेवलपमेंट की, एक टीम है सेल्स की, दोनों को अलग अलग मैंने एक्सेस दे के रखा है तो मैं ग्रुप्स के थ्रू कर सकता हूँ। और एक्सेस करने के लिए यहाँ पे हम लोग जाएंगे ऐप्स में। ऐप्स के थ्रू आप एक्सेस मैनेज कर पाओगे कि किस बंदे को किस चीज़ का एक्सेस होना चाहिए। यहाँ पे G Suite पे जाऊँगा मैं, G Suite मार्केट प्लेस भी है, जैसे कि मैंने कहा इनके काफ़ी ज़्यादा ऐप्स भी आते हैं। इस टाइप से मैं G Suite पे जाऊँगा यहाँ पर, और यहाँ पर फिर मेरे पास ये सारी चीज़ें आ गई हैं, मुझे किसको एक्सेस देना है किसको नहीं देना है। फिलहाल ये सबके लिए ऑन है। मैं इसको एक्सेस रिस्ट्रिक्ट कर सकता हूँ ऑर्गेनाइजेशन के लेवल पे, ग्रुप के लेवल पे। तो एक्सेस रिस्ट्रिक्शन के लिए आप इसका यूज़ कर सकते हो। तो अब अगर मैं इसके प्रोज की बात करूँ तो G Suite के थ्रू आप अपना कस्टम ईमेल बना सकते हो। ये काफ़ी रिलायबल, फास्ट, सिक्योर और एक ऐसा ईमेल है जिनका स्पैम फिल्टर भी काफ़ी अच्छा है। इनका वेब इंटरफेस और ऐप दोनों ही अच्छा है। टीम कोलैबोरेशन के यहाँ पे काफ़ी अच्छे ऑप्शंस देके रखे हैं और G Suite के लिए एक एक्सक्लूसिव ऐप्स का भी यहाँ पे सपोर्ट मिलता है। अब अगर मैं इसके कॉन्स की बात करूँ तो support was not the best as per my standards. जब मैं गूगल का नाम सुनता हूँ तो मुझे सपोर्ट एकदम टेन आउट ऑफ टेन चाहिए, इस टाइप के सपोर्ट से काम नहीं चलेगा। फिर आता है कि यहाँ पे आपको लर्निंग के लिए थोड़ा टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा। It is not the easiest to get hang on to. अगर आपको G Suite पे जाना है, जैसे मैंने अभी आपको ओवरव्यू बताया, तो इस टाइप से आपको ये थोड़ी बहुत चीज़ें सीखने के लिए इनके थोड़े बहुत डॉक्यूमेंट्स पढ़ने पड़ेंगे, यूट्यूब पे थोड़े बहुत वीडियोस देखने पड़ेंगे। तो तीन चार दिन का यहाँ पे लर्निंग प्रोसेस आपको लगेगा। ऐसा नहीं है कि आपको Gmail यूज़ करना आता है तो ये भी यूज़ कर लोगे, आपको थोड़ा बहुत सीखना पड़ेगा कैसे ईमेल्स बनाने, कैसे अलायंस बनाने, कैसे उसको Gmail में ऐड करना है अपने। तो ये सारी चीज़ें आपको सीखने के लिए तीन से चार दिन तक का टाइम लगेगा। थर्ड है it is expensive compare to single email account. जैसे ये चार्ज कर रहा है one twenty five rupees per month. यही चीज़ अगर मैं नेम चीप से अगर मैं सिर्फ एक ईमेल के लिए लूँ तो मुझे दस डॉलर में पूरे साल का मिल जाएगा, छः सौ सात सौ रुपये में मुझे पूरे साल का ईमेल बॉक्स मिल जाता है। Now let's talk about bottom line, G suite किनको यूज़ करना चाहिए और किन्हें इन्हें अवॉइड करना चाहिए। अगर आपको सिर्फ एक दो ईमेल चाहिए अपने कस्टम डोमेन नेम के साथ में तो इट्स बेटर कि आप नेम चीप जैसे प्रोवाइडर का यूज़ कर लो। और अगर आप लोगों के पास एक होस्टिंग है, एक शेयर्ड होस्टिंग आपने लेके रखी है, तो इट्स बेटर कि आप अपने ईमेल भी वहीं पर ही होस्ट कर लो एंड देन उसे गूगल पे फॉरवर्ड कर लो एंड देन गूगल से ही उसको पूरा सेटअप कर लो। उसके लिए मैंने वीडियो बनाया है, वो आपको मिल जाएगा। सो G Suite किन्हें लेना चाहिए? G Suite उन्हें लेना चाहिए जिनके बहुत सारे डोमेन्स हैं या फिर बहुत सारे ईमेल्स हैं, उनको वो सारे ईमेल्स और डोमेन्स मैनेज करने हैं, तब G Suite एक अच्छा वैल्यू फॉर मनी ऑप्शन रहेगा। या फिर उन लोगों के लिए जिनकी एक टीम बड़ी है, जिनकी ज़्यादा टीम है, उन्हें अपनी टीम मैनेज करनी पड़ती है, तब भी G Suite एक अच्छा ऑप्शन रहेगा। तो आप लोग भी G Suite का यूज़ कर सकते हो। फिलहाल इनका 14 डेज़ का फ्री ट्रायल चल रहा है बिना किसी क्रेडिट कार्ड की इंफॉर्मेशन डाले हुए, तो आप भी इसे यूज़ करके देख लो। जो भी आपके ओपिनियंस है do let me know in the comment section below. और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा and I will see you guys in the next one. Good bye.